कि आज इस वीडियो में आप लोगों को दिखाएंगे कि प्लेट का फ्लांज किस तरीके से बनाया जाता हो कि यह जो फ्लेट देख रहे हैं और जो फ्लांज का डायमेटर है वह लगभग 2 मिटर है ठीक है तो आए देखते हैं कैसे बनाना है तो देखिए यहां पर सबसे पह प्लेट है उसका हमने बिल्कुल सेंटर में एक जो है लाइन खीचा हुआ है ठीक है और लाइन खीचने के बाद जो हमारा रेडियस है मतलब आईडी और ओडी का वह हमने मार्क कर लिया है और उसके बाद यहां पे उस पे जो है डिवाइडर चलाया जा रहा है तो प्लेट लिए उसमें आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा त्योरी वाला या फिर इसका जो फॉर्मूला है वह भी आपको मिल जाएगा एप में ठीक है या तो मैं जो इसका लिंग है वो इस वीडियो के एंड में या फिर आई बटन में लगा दूंगा अब देखके उसका पूरा कैलकुलेशन देख सकते हो और इस वीडियो में आपको इसका पूरा जो प्रैक्टिकल वर्क है वो देखने को मिलेगा ओके तो वीडियो को आप जो एंड तक देखिएगा दियान से देखिएगा लास्ट में इसका इंपोर्टन है वो में आपको बताऊंगा संटर मारा है ilgili सुमधिन को युआ सबसे पहले मैंने क्या बता है कि अपको सबसे पहले को चया करना हुआ है मतलब सीजानलाना मारना कि उसके बाद व् creating करके सर्केर लारी कि करना आज कशल का लगल उसको डीवाईडर घूमा देना हो घुमाना है ओके तो वह मार्क किया जा रहा है दो पॉइंट उपर में मारा गया है दो पॉइंट नीचे में भी मार करके और साइड साइड में भी सिधा लाइन खीच देंगे ओके तो आएए देखते हैं तो देख सकते हैं लाइन डॉरी की मदद से इसमें जो है लाइन खीचा जा रहा है और यह हमने लाइन लगा दिया ओके सेम इस साइड में भी या फिर आपकर इसका एक सेपरेट वीडियो चाहते हो मतलब मैं जिस तरीके से पेपर में पहले बना के दिखाता था अगर उस टाइप का वीडियो अगर आपको चाहिए तो अब कमेंड में जरूर लिखिए मैं क कि आपका आपको जरूर राइडीएस है उसके हम अ लाइन दोर शक्रा पर मार कर दे रहा है मतलब कहां तक कटिंग आएगा उसका जो उरिजीन पॉان्ट यह हम ले रहे है देख सकते हैं जो हमने एक रेडियस मारा है उसका एक सेंटर पॉइंट आएगा ना उसका रेडियस जो ओरिजिन पॉइंट आएगा वहीं से हम इसको ले रहे हैं कि यह वीडियो में इसलिए सूट किया हो क्योंकि नई लोग को अगर ठीरी मालूम हो जाता तो उनको प्रैक्टिकल और को मतलब कैसे काम किया जाता वह अगर मालूम नहीं रहेगा तो फिर काम करने में उनको प्रॉब्लम आएगा इसके लिए मैंने यह भी वीडियो जो है तो देखिए और सीखिए और हमने अभी तब अपने चैनल पर बहुत सारा वीडियो अपलोड कर दिया है ठीक है तो आप लोग जाके चेक आउट कर सकते हो चेक करने के लिए क्या करना है सिंपली यूट्यूब पर जाना है और वहां पर आपको सर्च करना है फिटर की पू एक काम सिखना चाते हो तो वहाँ पर प्ल्लिस्ट है इस टेकट्चर फिटर के नम से उस पे जाए और कलिक करें उस में बहुत सारे वीडियो पड़ा हूँ है ऌप अगसे अगर आपको देखना है चीखना है तो आप जाके देख सकते हो और शीख सकते हुक्प तो देखिए हमने एक साइट का जो है जो लाइन है कि अमने मार दिया है है ना यहां पर आम ने जो तक की बशी बासट घ्माया वह आपको दिखनाов भाया है इसके लिए आपको सैथ समझ में नहीं आ रहा होगा लेकिन बीच बीच में यहाँ पर डिवाइडर घुमाया गया है है आपको दिखने ही रहा है वो ओके तो पूरा हो चुका है देख सकते हैं मार्किंग अब इसमें हम सेंटर पंच मार देंगे यह देखिए सेंटर पंच मारा जा रहा है ओके सेंटर पंच लगभग मैंने जो है 10-10 mm के डिस्टेंस पे मारा हुआ है 10-15 mm के डिस्टेंस पे क्योंकि कटिंग करने के टाइम पे सेंटर पंच नहीं रहने से प्रॉब्लम होगा इसलिए सेंटर पंच भी आपको मार लेना है पूरा रेडियस में आपको पूरा गोल-गोल मारना है पूरा गोलाई तक तो देख सकते हैं हमने प्लेट जो है कटिंग करवा दिया है ठीक है जिस तरीके से मार्किंग था इसका उसी तरीके से हमने सेम टू सेम इसका कटिंग करवा दिया है और अब इसका हम यहाँ पर भी जो है इसमें मार रहे हैं देख सकते हैं मतलब भी ग्रूब बनाया जा रहा है चिक है क्योंकि क्योंकि दोनों जब प्लेट जॉइंट होगा तो ऋसमें वेल्डिंग के लिए हमें वी इसमें देना पड़ेगा तो फही ग्रूब इसमें बनाया जा रहा है वेल्डिंग के लिए और अभी इसमें ग्रैंडिंग भी करना पड़ेगा और ग्रैंडिंग करके तब इसका फिट अप करेंगे तो देखिए किस तरीके से यहां पर कटिंग करके और भी मारा जा रहा है अगर तो यह देखिए हमने जहां पर लियाउट कर लिया है ति कर लेआउट करने के बाद आपको इसमें क्या करना इसमें अपको इस टॉपर लगा देना थीक है अंदर अंदर में क्योंकि जब आप पहली बार जब बनाओगे तो आपको साइद प्रॉलम हो सकती है इसलिए आपको अंदर अंदर जो है इसका इस टॉपर मार लेना हमने इसमें पेंसिल से पूरा मार कर दिया है वो आपको नहीं करना आपको इस पे सेंटर पंच से डारेक्ट से पंच कर देना मैंने आपको दिखाने के लिए इसमें पेंसिल से चारो तरफ मार कर दिया और उसके बाद देखिए हमने हाँ पे प्लेट रख दिया है जो आमारा भी कटिंग हुआ है ट्रेंडिंग वी हो चुकाई है और अब बलेट जो है चारो तरफ हम रख रहे हैं कर है कि अ कर दो आधे पर को कॉट्टर हो जाए जाए अ कर दो कि अ कर दो कदा चार को अ कर दो कर दूसर कर एक प्लेट हमने छोड़ दिया है ठीक है आपको भी हमने दो छोड़ा है ठीक है लेकिन आपको एक ही छोड़ना है एक प्लेट आपको लास्ट का छोड़ देना है उसमें कटिंग और भी नहीं मरवाना है क्योंकि जब आप इसमें भी मारो गया तो जो है छोटा बड़ा हो सक ठीक है तो आपको भी एक प्लेट लास्ट का छोड़ देना है देखिए वही अभी यहाँ पे कटिंग हो रहा है ओके जो हमने एक प्लेट जो लास्ट में छोड़ा था वह आपको एक्चली उस पर रखके और पेंसिल से मार करके आपको उसको जो है मिलाना है वारना फिर ठीक है तो देख सकते हमने जो है मैच कर दिया है पूरा चालो तरफ और यह बिल्कुल जो है जीरो जीरो हो चुका है ठीक है तो इस तरीके से आपको फ्लांज बनाना है देखिए अब वेल्डिंग का यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है तो देखिए वेल्डिंग करने के ल बेट में देख़ीए वेल्डिंग फोड़ा कम ही मारा है वेल्डिंग ićन को दोनों साइड मारनास मराया और ज्यादा मारना है। हम इस तरी के से फ्लांज मनें रहा है uh तो इस तरीके से हम जो फ्लांज बनाते हैं तो आई होप आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा और कुछ सीखने को मिला होगा अगर कोई भी दिक्कत कोई भी डाउट हो तो आप जो कमेंट में हमसे पूछ सकते हो मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग सबसने कर से जरूर आंट थास किन्ä तो आपको वाचिंघ को रचाना राई हो रखिया का ने